राधे राधे, जय श्री कृष्णा। एक बार की बात है, काशी नगरी में एक छोटे से गांव में एक जमींदार था। उसके कई बंधुआ मजदूर काम करते थे। उनमें एक कमल राज नाम का एक नीच जाति का एक मजदूर था। वह शिव भक्त था। उसके एक बेटा और एक बेटी थी और एक बीमार पत्नी जिसका नाम बिमला था। सभी उसी जमींदार के गुलाम थे। वे उसी की जमीन में एक छोटी सी झोपड़ी बनाकर रह रहे थे। जब शाम के समय सभी परिवार के जन इकट्ठे होते तो कमल राज अपने दोनों बच्चों को शिव की महिमा व कहानियाँ सुनाया करता था। बेटा छोटा था और बेटी बड़ी थी। बेटे का नाम प्रहलाद व बेटी का नाम मीरा था। उसकी पत्नी हमेशा बीमार रहती थी। घर की रोटी भी कमल राज और बच्चे मिलकर ही बनाते थे। बच्चे भी अपने पिता के साथ जमींदार के मजदूरी करते थे। बच्चे कभी पाठशाला नहीं गए, कभी उन्होंने भगवान शिव के मंदिर के दर्शन भी नहीं किए, क्योंकि वो अछूत जाति के थे। भगवान ने केवल इंसान बनाया और हम इंसानों ने छूत अछूत बनाया। बचपन से भगवान शिव की महिमा सुनते थे तो दोनों बच्चे भी भगवान शिव के दर्शन को उत्साहित रहते थे। एक दिन दोनों बच्चों ने अपने पिता से मंदिर जाने की जिद की, लेकिन पिता लाचार बेबस क्या कर सकता था। उसने कहा, बेटा, ये शिव मंदिर में जाने की बात अपने मन में ही दफन कर दो। अगर किसी को पता चला तो जमींदार हमें जिंदा धरती में गड़वा देगा। बच्चे उदास होकर रह गए, लेकिन कमल राज ने अपने दोनों बच्चों से ये वचन लिया कि तुम अपने जीवन काल में शिव मंदिर जरूर जाना, और दोनों बच्चों ने भी अपने पिता को यह वचन दिया। देखते ही देखते बच्चे बड़े हो गए और एक दिन मीरा की शादी देखने की उसकी माँ की बहुत इच्छा हुई। तब कमल राज ने एक अच्छा सा लड़का देखकर मीरा की शादी कर दी। शादी के कुछ महीनों बाद मीरा की माँ चल बसी। उसके बाद कमल राज भी बीमार रहने लगा और एक दिन कमल राज भी चल बसा। तब मीरा अपने भाई को अपने साथ ससुराल ले गई। मीरा के ससुराल में भी एक बहुत विशाल शिव मंदिर था। रोज मंदिर की आरती और घंटी की आवाज़ दोनों भाई बहनों को सुनाई देती, लेकिन दोनों मन महसूस कर रह जाते। मीरा के ससुराल में सास ससुर जेठ जेठानी सभी थे। उन सबको मीरा के भाई का वहाँ रहना पसंद नहीं था। सभी उसके भाई को झिड़कते और ताना मारते रहते थे।
मीरा यह देखकर चुप हो जाती थी, लेकिन मीरा अपने छोटे भाई को बहुत प्यार करती थी। एक दिन जब मीरा अपने ससुराल में मजदूरी करने जा रही थी तो वहाँ के जमींदार के लड़के की बुरी नज़र मीरा पर पड़ गई। उसने मीरा को रास्ते में रोक कर पूछा, अरे तू उदास क्यों रहती है? तब मीरा ने हाथ जोड़कर कहा, हुकुम, हम छोटे लोग हैं, आप बड़े आदमी हैं, हम खुश रहें उदास रहें, हमें कौन पूछता है। तब जमींदार का लड़का बोला, नहीं तू बता। तब मीरा बोली, हुकुम, एक बार हमें शिव मंदिर के दर्शन करने हैं, बहुत इच्छा है। तब जमींदार का लड़का बोला कि तू रात को अकेली मंदिर के पिछवाड़े आ जाना, मैं तुझे भगवान के दर्शन करवा दूंगा, लेकिन तुम अकेली आना। मीरा बहुत खुश हुई, उसे उसकी गंदी चाल का अंदाजा नहीं था। मीरा घर पहुंची, उसने अपने भाई को पूरी बात बताई। उसका भाई व मीरा शाम का इंतजार करने लगे। वह रात को चुपचाप घर से निकल पड़े। मीरा ने अपने भाई से कहा कि तुम मंदिर के दरवाजे पर खड़े हो जाना और जब मैं तुम्हें आवाज़ लगाऊं तुम आ जाना। फिर मीरा अंदर गई। मंदिर के पिछवाड़े में जमींदार का लड़का और तीन चार अन्य व्यक्ति भी खड़े थे। मीरा उनकी नीयत समझ गई, उसी पांव वापस भागी तो उसका भाई वहां पहुंच गया। अब जमींदार के लड़के को खुद की हार महसूस हुई। उसने उन व्यक्तियों के साथ मिलकर शोर मचाया और बोला, गांव वालों देखो, एक अछूत मंदिर में आ गया है, इसने मंदिर को अपवित्र कर दिया है। तभी पूरा गांव व जमींदार वहां आ गए। सभी ने मीरा और प्रहलाद को खूब लकड़ियों से मारा और उन दोनों को गांव के बाहर दो अलग-अलग पेड़ों के बांध दिया और कोई भी उन्हें खाना पानी देगा तो वह भी सजा पाएगा, यह ऐलान जमींदार ने करवा दिया। मीरा व मीरा के भाई ने अपनी सफाई में बहुत कहना चाहा, लेकिन किसी ने उनकी नहीं सुनी। मीरा ने अपने पति और ससुराल वालों को सच्चाई बतानी चाहिए, लेकिन उन्होंने भी उसकी नहीं सुनी। भूखे प्यासे बिना अपराध के तीन दिन तक वो पेड़ के बंधे रहे। दोनों भाई बहन को विश्वास था कि भगवान शिव जरूर आएंगे और उन्हें दर्शन देंगे, और वो पूरे समय ओम नमो शिवाय ओम नमो शिवाय का जाप करते रहे। तभी देवलोक में ब्रह्मा का आसन डोलने लगा। तब सभी देवतागण घबरा गए। ब्रह्मा विष्णु महेश सभी देवता इकट्ठे हो गए कि क्या हुआ, कौन है जो पृथ्वी पर कठोर तप कर रहा है।
तब नारद जी ने पूरी बात बताई। तब उसी समय सभी देवताओं ने भगवान शिव से मांग की कि अब तो आप ही बचा सकते हैं। तभी भगवान शिव ने एक माया रची। रातों रात उस जगह एक विशाल शिव मंदिर बन गया और खुद भगवान ने उन दोनों को पेड़ से खोला और ले जाकर मंदिर में छोड़ दिया। और उसी समय जमींदार को स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि तुम प्रहलाद और मीरा को मंदिर में पूजा व दर्शन करने दो, नहीं तो मैं तुम्हारे परिवार को और तुम्हें बर्बाद कर दूंगा। अचानक जमींदार की नींद खुली तो वह डर गया और सुबह होने का इंतजार करने लगा। सुबह होते ही सबसे पहले वह उसी जगह पहुंचा जहां प्रहलाद और मीरा को पेड़ से बांधा था। तो उसके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। वहां बहुत विशाल शिव मंदिर बना हुआ था। वहां पहले से ही पूरा गांव इकट्ठा था। सभी प्रहलाद और मीरा को घेरे हुए थे। जमींदार वहां पहुंचा। उसने प्रहलाद और मीरा को पानी पिलाया, वह अपनी गलती की क्षमा मांगी। तब प्रहलाद व मीरा ने भगवान के दर्शन किए। तभी स्वर्ग लोक से फूलों की बारिश उन दोनों के ऊपर होने लगी। सभी आश्चर्यचकित होकर देखने लगे। तब मीरा के ससुराल वालों ने मीरा और प्रहलाद से क्षमा मांगी और उन्हें अपने साथ घर ले गए। तभी सभी बंधुआ मजदूरों ने मीरा और प्रहलाद की जय जयकार की, क्योंकि उनकी वजह से उन्होंने भी मंदिर में प्रवेश किया। आज प्रहलाद व मीरा का अपने पिता को दिया हुआ वचन पूरा हुआ। तो हे भगवान, जैसे आपने प्रहलाद और मीरा की लाज रखी, वैसे सबकी रखना, कहने वाले की, सुनने वाले की और हुकारा भरने वाले की। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। तो आज मैंने आपको एक पौराणिक लेकिन आश्चर्यचकित कर देने वाली एक कहानी सुनाई। अगर आपको ये कहानी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अगर आपको इस कहानी में सच्चाई नज़र आती है तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।